नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं जितेंद्र शुक्ला, आप देख रहे हैं Digital Advice. शाम के सात बज चुके हैं और समय हो गया है ccc online test का। तो ज्यादा से ज्यादा लोग जुड़ जाइए। जो लोग जुड़ चुके हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। साथ ही साथ जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको ccc से रिलेटेड जो भी लेटेस्ट अपडेट आएगी वो आपको मिलती रहेगी। Examination date, admit card, result certificate, जो भी अपडेट आएगा वो अपडेट आपको मिलता रहेगा। साथ ही साथ Digital Advice बहुत ही जल्द लेटेस्ट कोर्सेज लॉन्च करने वाला है, तो उनकी जानकारी भी आपको मिलती रहेगी। और एक इंफॉर्मेशन मैं आपको बता दूं कि भाई यूपी स्पेशल जीएस की क्लासेस चल रही हैं रात 9 बजे, तो उसको भी लगातार देखते रहिए यदि आप उत्तर प्रदेश की किसी भी नौकरी के लिए तैयारी कर रहे हैं। NotesPDf के लिए आप लोग क्या करेंगे, हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लेंगे। नाम क्या है, Digital Advice. यहां पर आपको समय समय पर सारे Notesऔर PDf मिलते रहेंगे। टेलीग्राम पे जाइएगा और सर्च करिएगा Digital Advice. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन और देखते हैं question number first. Blockchain technology क्या है? ए ऑप्शन, ब्लॉक का अर्थ है रिकॉर्ड, बी ऑप्शन, चैन का अर्थ है databases, C option connected through peer to peer, D option all of the above. Five seconds में बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। गुड, बहुत बढ़िया। और ये आपके सिलेबस में है भी और पूछा भी जा चुका है। तो इसका जो राइट आंसर होगा ये ऑल ऑफ the above इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी में ब्लॉक का मतलब होता है रिकॉर्ड, चैन का मतलब होता है बहुत सारे डेटाबेसेस अलग अलग सेपरेट, और यहां पर जो नेटवर्क बनता है वो पीयर टू पीयर बनता है, मतलब सभी आपस में अलग अलग करके वन बाय वन क्या होते हैं, कनेक्ट होते हैं। इसलिए यहां पर all of the above right answer होगा। और बहुत सारे स्टूडेंट्स ने तुक्के में राइट आंसर दे दिया था, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। Next question number second, bitcoin में ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का प्रयोग होता है। ए ऑप्शन है ट्रू, बी ऑप्शन है फॉल्स। फाइव सेकेंड्स है। अच्छा क्वेश्चन है और आ भी चुका है, तो इसका जो राइट आंसर होगा ये ट्रू होगा। ठीक है, और ध्यान रखिएगा जितनी भी दुनिया में वर्तमान में क्रिप्टो करेंसी हैं, क्या है, क्रिप्टो करेंसी है, सभी में ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी क्या हो रही है, प्रयोग हो रही है। इसको एक प्रकार की, जैसे बिट, बिटकॉइन ही हो गया आपका, ये एक प्रकार की वर्चुअल करेंसी है। ठीक है, सिर्फ ऑनलाइन ही इसका लेन देन किया जा सकता है। तो जितनी भी क्रिप्टो करेंसी है वो सभी की सभी क्या यूज कर रही है, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी। क्यों? क्योंकि डेटा या ट्रांजैक्शन क्या रहे, बहुत ज्यादा सुरक्षित रह सके, इसलिए वहां पर ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी यूज होती है। Next question number third, कैल्सी में साइड बार की शॉर्टकट की क्या होती है? A option alt plus F five, B option shift plus F five, C option control plus F five, D option tab plus F five. Five second का टाइम रहेगा, बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। गुड, बहुत बढ़िया। कुछ स्टूडेंट्स का चैट में राइट आंसर आने लगा है, तो बिल्कुल इसका जो राइट आंसर होगा ये कंट्रोल प्लस F5 होगा। याद रखिएगा कंट्रोल प्लस F5 इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। कैलसी में जो साइड बार होता है उसको इनेबल या डिसेबल करना है तो कंट्रोल प्लस F5 use करेंगे, ठीक है। और ये शॉर्टकट की आपके एग्जाम में पूछी भी जा चुकी है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर को discuss करते हैं। A one equal to forty five comma B one equal to ninety, निम्नलिखित में किसका प्रयोग करके जोड़ नहीं सकते हैं? ए ऑप्शन है equal to A one plus B one, B option है आपका equal to sum A one comma B one, C option है आपका equal to sum A one colon B one, D option है equal to add A one comma B one. Five second से बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। इसमें यह पूछना चाह रहा है कि कौन सा ए वन और बी वन को जोड़ नहीं सकता है, ठीक है, सम नहीं कर सकता है। दिमाग लगाइए थोड़ा सा, और ऐसे क्वेश्चंस मिलेंगे आपको वहां पर। गुड, तो बिल्कुल कुछ स्टूडेंट्स का राइट आंसर आने लगा है। इसका डी ऑप्शन राइट होगा, add A one comma B one. Add A one comma B one क्या है? ऐसा कोई फंक्शन नहीं होता है, ऐसा कोई फंक्शन नहीं होता है। हम equal to A one plus B one का यूज करके भी जोड़ सकते हैं, हम equal to A one comma B one का यूज करके भी जोड़ सकते हैं, हम equal to sum A one colon B one का भी यूज करके जोड़ सकते हैं, लेकिन डी ऑप्शन यहां पर गलत होगा, जो इसका क्या होगा, राइट आंसर यहां पर होगा। Next question number five, Atal pension Yojana का लाभ लेने के लिए उम्र क्या है? ए ऑप्शन 18 से 50 है, बी ऑप्शन 18 से 30, सी ऑप्शन 18 से 40, डी ऑप्शन 18 से 60 वर्ष। फाइव सेकेंड से बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। और अटल पेंशन योजना जो है ये क्या है, असंगठित क्षेत्रों के लिए सरकार द्वारा चालू की गई है, जिससे जो प्राइवेट सेक्टर या असंगठित क्षेत्रों में काम कर रहे हैं तो उनको भी पेंशन का लाभ मिल सके, इसलिए ये योजना क्या है, चलाई जा रही है। और यहां पर कुछ स्टूडेंट्स का राइट आंसर आने लगा है, बिल्कुल सी ऑप्शन राइट होगा, 18 से 40 वर्ष। यहां पर उम्र क्या है जरा ध्यान से समझिएगा। लाभ लेने का उम्र का मतलब यह है कि कब आप इस योजना से जुड़ सकते हैं। तो कोई भी व्यक्ति जिसकी उम्र 18 से 40 वर्ष है वो इस योजना में क्या हो सकता है, जुड़ सकता है। और 60 वर्ष जब उसकी आयु हो जाएगी तो उसको पेंशन मिलना प्रारंभ हो जाएगा। पेंशन की न्यूनतम राशि एक हजार रुपए होगी और अधिकतम पांच हजार रुपए होगी। और कैसे पेंशन मिलेगी, या तो एक हजार मिलेगा, या तो दो हजार, या तो तीन हजार, या तो चार हजार, या तो पांच हजार, ठीक है। और ये डिपेंड करेगा किस पर, कितने सालों तक कितने रुपए आपने जमा किए हैं, ये आपकी पेंशन पर क्या होगा फिर डिपेंड करेगा। आपने ज्यादा पैसे जमा किए तो आपको पेंशन पांच हजार मिलेगी, आपने पैसे कम जमा किए आपको पेंशन दो हजार, एक हजार ऐसे मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं। बिंग सर्च इंजन गूगल द्वारा लॉन्च किया गया है। ए ऑप्शन है ट्रू, बी ऑप्शन है फॉल्स। बढ़िया क्वेश्चन है।
तो गुड, इसका जो राइट आंसर होगा ये फॉल्स होगा। जिन स्टूडेंट्स ने ट्रू बोला है उनका है गलत। बिंग जो है वो माइक्रोसॉफ्ट का सर्च इंजन है, ना कि गूगल का, इसलिए ये क्या होगा, गलत होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, जीमेल के फाउंडर कौन है? A option Larry Page, B option Sergey Brin, C option Paul Buchheit, D option Tim Berners Lee. Five seconds हैं, बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। जीमेल के फाउंडर यहां पर पूछा गया है आपसे। गुड, बहुत बढ़िया। तो बिल्कुल जिसका राइट आंसर होगा ये सी होगा, पाउल बुकिट कह सकते हो, ठीक है, B U S H H I E T, ठीक है। ये थे क्या आपके जीमेल के फाउंडर थे, जबकि लेरी पेज और सर्गे ब्रिन जो थे ये आपके गूगल के हैं, ये आपके गूगल के फाउंडर हैं ऊपर के दो, ठीक है, और ये आपके किसके हैं, जीमेल के फाउंडर हैं, नाम याद रखिएगा। Next question number eight, Aadhaar seeding का क्या अर्थ है? ए ऑप्शन नया आधार बनवाना, बी ऑप्शन आधार को मोबाइल नंबर से जोड़ना, सी ऑप्शन आधार को वोटर आईडी से जोड़ना, डी ऑप्शन आधार को बैंक से जोड़ना। फाइव सेकेंड का टाइम है, बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। और बहुत बार ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में क्या किया गया है, पूछा गया है कि आधार सीडिंग क्या होती है, ये बहुत बार क्या किया गया है, पूछा गया है। गुड, बहुत बढ़िया, कुछ स्टूडेंट्स का राइट आंसर आने लगा है। तो बिल्कुल जो इसका राइट आंसर होगा ये आपका होगा डी होगा, आधार को बैंक से जोड़ना। आधार सीडिंग का अर्थ क्या होता है, आधार को बैंक से जोड़ना, डी ऑप्शन यहां पर इसका राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन, इंक्रिप्शन और डिक्रिप्शन एक दूसरे के विपरीत हैं। ए ऑप्शन है ट्रू, बी ऑप्शन है फॉल्स। फाइव सेकेंड्स हैं। गुड, बहुत बढ़िया, कुछ स्टूडेंट्स का राइट आंसर आने लगा है। तो बिल्कुल ये है ट्रू है। इंक्रिप्शन और डिक्रिप्शन दोनों क्या हैं, एक दूसरे के विपरीत हैं, ये सत्य है। इंक्रिप्शन साधारण टेक्स्ट को कोड में बदलता है, जबकि डिक्रिप्शन कोड को साधारण टेक्स्ट में बदलता है, इसलिए दोनों की वर्किंग क्या है, अपोजिट है, इसलिए ये क्या होगा, ट्रू होगा। और जिन स्टूडेंट्स ने ट्रू बोला है बहुत बढ़िया, very good. Next question number ten, draft में स्टोर मेल में परिवर्तन कर सकते हैं। ए ऑप्शन है ट्रू, बी ऑप्शन है फॉल्स। फाइव सेकंड्स है। और जिन लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से भैया थम्स अप और लाइक कर दीजिए, और लगातार प्रिपरेशन करते रहिए, चीजों को याद करते रहिए ज्यादा से ज्यादा, और ज्यादा से ज्यादा पढ़ते रहिए, जिससे आप अच्छे ग्रेड के साथ पास हो सकें। और एक इंफॉर्मेशन मैं आपको फिर से बता दूं, नौ बजे से यूपी स्पेशल की क्लास स्टार्ट हो रही, जहां पर हम लोग पिछले पांच साल में आए हुए यूपी से संबंधित क्वेश्चंस को discuss करना आज से स्टार्ट कर रहे हैं, तो देखना मत भूलिएगा रात नौ बजे। इसका जो राइट आंसर होगा ये आपका होगा, बिल्कुल ये ट्रू होगा, ठीक है। ड्राफ्ट में स्टोर मेल में हम लोग क्या कर सकते हैं, परिवर्तन कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। मान लीजिए ड्राफ्ट में कोई मेल था, मुझे सेंड करना था, तो मैं ड्राफ्ट में गया, उसको ओपन किया, ठीक है, वहां पे चेंजेस किए और फिर जिसको भेजना था भेज दिया, तो ये क्या होगा, सत्य होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11, इंप्रेस में डुप्लीकेट स्लाइड की शॉर्टकट की क्या होती है? A option shift plus D, B option control plus D, C option alt plus D, D option space bar plus D. 5 seconds हैं। गुड, बहुत बढ़िया, चैट में राइट आंसर आने लगा। बिल्कुल जो इसका राइट आंसर होगा ये आपका होगा कंट्रोल प्लस डी, ठीक है। इंप्रेस में यदि हमें डुप्लीकेट स्लाइड बनानी है, मान लो एक स्लाइड थी उसकी सेम टू सेम में दूसरी स्लाइड चाहिए, तो हम कंट्रोल प्लस डी प्रेस करेंगे, हमारी डुप्लीकेट स्लाइड क्रिएट हो जाएगी, इसलिए बी ऑप्शन राइट होगा। Next question number 12, computer by default hard disk से बूट करता है। ए ऑप्शन है ट्रू, बी ऑप्शन है फॉल्स, 5 सेकंड्स है। और ध्यान रखिएगा हमारा जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है वो हार्ड डिस्क पर स्टोर होता है। कहां पर स्टोर होता है? हार्ड डिस्क पर स्टोर होता है। गुड, बहुत बढ़िया। तो बिल्कुल इसका जो राइट आंसर होगा ये आपका होगा ट्रू होगा, ठीक है। हमारा जो कंप्यूटर हो या लैपटॉप हो वो बाय डिफॉल्ट जो बूट करता है वो हार्ड डिस्क से बूट करता है, इसलिए ए ऑप्शन इसका राइट होगा। और बहुत सारे स्टूडेंट्स ने राइट आंसर दे दिया था, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। Next question number 13, control plus escape use for A option home, B option end, C option start, D option none of the above. 5 seconds है। और ये क्वेश्चन भी आ चुका है, ठीक है, इंपॉर्टेंट शॉर्टकट की है और काफी स्टूडेंट्स का राइट आंसर आने लगा है। बिल्कुल इसका जो राइट आंसर होगा वो स्टार्ट होगा, ठीक है। कंट्रोल प्लस एस्केप प्रेस करने पर स्टार्ट ओपन होकर आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 14, निम्नलिखित में कौन सी मेमोरी चिप तेज है? A option S RAM, B option D RAM, C option memory card, D option none of the above. 5 seconds हैं, बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। तो बिल्कुल यहां पर राइट आंसर जो होगा ए होगा एस रैम, ठीक है। ध्यान रखिएगा एस रैम डी रैम से तेज होती है, एस रैम डी रैम से क्या होती है, तेज होती है, और मेमोरी कार्ड से भी क्या होती है, तेज होती है, इसलिए यहां पर ए ऑप्शन इसका राइट होगा। और एस रैम में एस का full form static random access memory, S का मतलब स्टैटिक होता है, डी रैम में डी का मतलब डायनेमिक होता है, ठीक है, डी का मतलब डायनेमिक याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15, निम्नलिखित में कौन सा फाइल सिस्टम नहीं है? A option NTFS, B option FAT, C option EXT4, D option dot DOC. 5 seconds है।
गुड, बहुत बढ़िया। तो बिल्कुल जो इसका राइट आंसर होगा ये आपका डॉट डीओसी होगा, ठीक है। यहां पर एनटीएफएस, फैट और EXT4 क्या है, फाइल सिस्टम है, जबकि डॉट डीओसी फाइल एक्सटेंशन है। और कुछ स्टूडेंट्स ने राइट आंसर दे दिया था, बहुत बढ़िया, very good. Next question number 16, निम्नलिखित में कौन सा सॉफ्टवेयर मैथमेटिकल और फाइनेंशियल कैलकुलेशन की सुविधा देता है? A option word processing program, B option spreadsheet program, C option desktop publisher program, D option none of the above. 5 seconds हैं। गुड, बिल्कुल इसका जो राइट आंसर होगा ये आपका होगा बी, स्प्रेडशीट प्रोग्राम, ठीक है। स्प्रेडशीट प्रोग्राम क्या है आपका, समझिएगा भैया, मैथमेटिकल और फाइनेंशियल कैलकुलेशन की आपको सुविधा देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17, निम्नलिखित में कौन सी प्रोटोकॉल का पोर्ट नंबर 23 होता है? A option telnet, B option SMTP, C option POP, D option TCP. 5 seconds में बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। गुड, बहुत बढ़िया। तो बिल्कुल इसका जो राइट आंसर होगा ये आपका होगा टेलनेट, ठीक है। जिन लोगों ने ए ऑप्शन बोला है उनका सही है। टेलनेट का जो पोर्ट नंबर होता है वो 23 होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18, निम्नलिखित में कौन सी प्रोटोकॉल का प्रयोग डायनेमिक आईपी एड्रेस असाइन करने के लिए करते हैं? A option TCP, B option UDP, C option DHCP, D option MIME। 5 seconds हैं। गुड, बहुत बढ़िया। तो इसका जो राइट आंसर होगा सी होगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स का राइट आंसर आने लगा है डीएचसीपी, ठीक है। डीएचसीपी क्या है? ये आपका डायनेमिक कहें या ऑटोमेटिक कहें, ठीक है। ऑटोमेटिकली हमारे लैपटॉप हो, आपका मोबाइल हो, टैबलेट हो, कंप्यूटर हो, सभी में बाय डिफॉल्ट आईपी एड्रेस जो असाइन करती है वो कौन सी प्रोटोकॉल है? डीएचसीपी है, ठीक है। और इसका फुल फॉर्म क्या होता है? Dynamic host control protocol. DHCP stand for dynamic host control protocol. C option इसका राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19 की बात करते हैं। आईपी वर्जन 4 एड्रेस में कितनी क्लासेस होती हैं? A option 4, B option 5, C option 6, D option 7। 5 seconds हैं। गुड, बहुत बढ़िया। तो बिल्कुल इसका जो राइट आंसर होगा ये आपका होगा 5, ठीक है। ओवरऑल आपकी 5 क्लासेस होती हैं। आईपी वर्जन 4 में कितनी क्लासेस होती हैं? 5, class A, class B, class C, class D, class E, ठीक है। 5 क्लासेस होती हैं। और बहुत जल्दी मैं एक आईपी एड्रेस और मैक एड्रेस पे एक वीडियो दूंगा, उसमें आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा।
और जिन लोगों ने बी ऑप्शन दिया था बहुत बढ़िया, very good. Next question number 20, webcam है, A option input device, B option output device, C option input output device, D option none of the above. 5 seconds हैं। जिन लोगों ने लाइक नहीं किया वीडियो को लाइक कर देंगे, साथ ही साथ सभी को शेयर करना है। हमारा संकल्प शिक्षा से बदलाव तक, ये तभी संभव होगा जब आप ज्यादा से ज्यादा शेयर करेंगे। तो सभी लोग वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करेंगे। और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा, कोई सजेशन हो या कोई क्वेश्चन हो तो उसके लिए भी आप लोग कमेंट कर सकते हैं। और 7 बजे 8 बजे आपकी चल रहा है ट्रिपल सी टेस्ट, 9 बजे चल रहा है आपका यूपी स्पेशल जीएस टेस्ट, तो उसको भी प्रॉपर करते रहिए। इसका जो राइट आंसर होगा ये होगा इनपुट डिवाइस। ध्यान रखना, कंफ्यूज मत होना, बहुत बार स्टूडेंट गलत करके आते हैं और यहां पे भी कुछ स्टूडेंट्स ने गलत कर दिया है। वेबकैम जो आपका है वो इनपुट डिवाइस है, इनपुट डिवाइस है, इस बात को याद रखिएगा। हमारी आंखें क्या है, इनपुट है ना, तो कैमरा भी क्या है, वेबकैम भी क्या है, इनपुट है, याद रखिएगा। तो ये थे आज के ऑनलाइन टेस्ट के क्वेश्चंस। मिलते हैं कल, गुड बाय, प्रिपरेशन करते रहिए।